तो ये जगह वही है, किसान वही है, सिर्फ साल बदला है। और दोस्तों इस किसान से दोबारा पूछ लेते हैं जो पिछली बार हमने इसका इंटरव्यू लिया था। जलेबी रोग से लगभग नाम क्या बताया था अपना?
महेंद्र कुमार।
महेंद्र कुमार था। जलेबी रोग से लगभग छः बीघा प्याज खराब भी हो गई थी और दोबारा इस किसान हिम्मत इनकी दोबारा है। और एक आप एक गरीब घर से भी शायद हो। पिछली बार कितना नुकसान हुआ था आपका जो आपने मुझे वीडियो भी दी थी, शायद मुझे याद नहीं आ रहा, एक बार दोबारा बताएंगे।
करीब तीन लाख के समथिंग।
तीन लाख का समथिंग। फिर भी आप प्याज बो रहे हो तो पिछली बार भी छः बीघा ख़राब हुई थी आपकी। तो मतलब कौन से बीज की बोई थी पिछली बार प्याज?
Panchganga Sardar.
Panchganga सरदार। और इस बार कौन सा बीज बोया आपने?
A one super.
A one super है। तो पिछली बार छः बीघा बोई थी, इस बार कितनी बीघा बो रहे हो आप?
पाँच बीघा।
पाँच बीघा बो रहे हो। तो थोड़ा सा ये बताएं एक, तो पिछली बार और अब की बार प्याज बोने में जैसे आपका फ़र्क है, जैसे पिछली बार क्या आगे थी प्याज बोई थी क्या आपने?
नहीं, टाइम से वही टाइम पर आप बोइए, वही टाइम पे पिछले साल बोई।
पिछले साल। तो ऐसा टाइम का कोई फ़र्क नहीं है?
नहीं, टाइम का कोई फ़र्क नहीं है।
तो पिछली बार जलेबी रोग तो आपके गांव में था ही, वो तो कोई बात उस बात की तो कोई कहने का मतलब ही नहीं है।
हाँ। हम्म।
तो ये खेत में अब ऐसा, अब इस बार कुछ लग रहा है क्या जलेबी रोग है?
फ़िलहाल तो नहीं है।
फिलहाल नहीं है। तो पिछली बार जैसे प्याज बोने के कितने दिन बाद जलेबी रोग आया था, थोड़ा सा बताएंगे?
प्याज बोने के करीब एक महीना बाद।
एक महीने बाद आया। तो अभी तो कितने दिन हुए?
हाँ। अभी बीस एक दिन हुए।
बीस दिनों में तो कोई रोग की संभावना, तो पिछली बार बीस दिनों में कोई संभावना दिख गई थी रोग की क्या?
कुछ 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 परसेंट।
कुछ परसेंट दिख गई। तो इस बार जैसे आपके गांव के खेत में ज़रूर दिखाई दिया और कहीं तो नज़र नहीं आ रहा ना जलेबी रोग?
हाँ, एक दो खेतों में दिखाई दिया था, बारिश थी उस टाइम जब दिखाई दिया था।
अच्छा। हाँ।
अब जैसे ही मौसम साफ हुआ है उन्होंने दवाई डाली है, उससे उसकी रोकथाम हो गई।
हाँ। हाँ। रोकथाम हो चुकी है और मौसम खुला रहने से भी फ़ायदा हो रहा है।
हाँ हाँ।
तो पाँच बीघा प्याज बोई रहे हो आप, है ना?
हाँ।
तो इस समय पानी दे रहे हो तो लगभग बीस दिन की आपकी प्याज हो गई है। तो पानी, अब पानी तो पहली बार दिए, इसमें कोई दवाई वगैरह डाली है कुछ वैसे?
अभी कोई दवाई नहीं डाली, अभी तो खरपतवार की दवाई डाली है बस।
खर अच्छा, ये खरपतवार आपके खेत में, तो ये खेत में ज़्यादा हुआ पड़ा है या होता ही है इस एरिया में?
नहीं, होता ही है खरपतवार तो सबके ही होता है लमसम में।
तो लगभग एक बीघा में आप कितनी उपज उठा लेते हो आप यहाँ से, मतलब कितना पैदा हो जाता है आपके यहाँ पर?
वो तो पैदा तो देखो एक लाख का भी हो जाए।
नहीं, भाव की बात नहीं कर रहा मैं, कौन मण की बात कर रहा हूँ जैसे।
मण करीब डेढ़ सौ दो सौ मण के बीच में हो जाता है।
अच्छा, डेढ़ दो सौ मण सौ कट्टे के आसपास निकल जाते हैं इस गांव में।
हाँ, सौ कट्टे के आसपास।
सौ कट्टे के आसपास, एक कट्टा साठ किलो का होता है। दोस्तों ये पिछली बार का वही खेत है, सिर्फ समय बदला है, किसान भी वही है। और जलेबी रोग से लगभग इस गरीब किसान का। तो आपके वैसे प्याज बोने के अलावा क्या करते हो?
बस जब खेती का ही काम है हमारा तो।
अच्छा, इसके बाद आप क्या बोओगे, मतलब प्याज, प्याज के बाद गेहूँ बोते हो।
प्याज के बाद गेहूँ।
तो अच्छा, इसमें इसी खेत में क्या बोया जाएगा प्याज के बाद?
हाँ।
अब गेहूँ बोए।
इसके इसी खेत में गेहूँ बोया जाएगा प्याज के।
तो आपके पास अपनी खुद की ज़मीन है या ठेके पे वैसे करते हो?
नहीं, ये तो मैंने बांटे पे ले रखी है।
बाटे पे ले रखी है। अच्छा, तो खुद की ज़मीन है?
हाँ, खुद की चार बीघा ज़मीन है।
चार बीघा ज़मीन है। और इसके मतलब और भाई वगैरह और क्या करते हैं आप? मतलब आप अकेले हो या घर में या और भी यहाँ पे?
दो भाई है हम, दोनों भाई इसी काम करते हैं।
अच्छा अच्छा, इसी काम है, तो मतलब इसी से गुजारा करते हो जैसे तैसे ही है।
हाँ।
तो पिछली बार आपके मैंने सारा वीडियो लिया था वैसे, तो मैं इसलिए रिपीट करना चाह रहा हूँ, एक साल हो गया उस बात के लिए। Thank you, धन्यवाद आपका बहुत बहुत जानकारी देने के लिए।